पुर्व सर्पंच राइस सिंग ने जानकारे देती हुए बताया कि ग्राम खोकरा कला में विजय दश्मी के उपलक्ष में रावन दहन के परंपरा साधियों से चली आ रही है भगवान श्रीराम ने मा सीता का हरन करने वाले लंका के राजा रावन का वद आश्मीन शुकला दश्मी को किया था पराणी कताओं के अनुसार भीश्यर युदि के बाद दश्मी को रावन का वद हुआ था वहीं श्रीराम ने लंका वजय प्राप्त की थी इसलिए इस दिन को विजय दश्मी या दशहरा के रूप में मनाया जाता है इस यूपलक्ष में ग्रामिड जनु द्वारा ढोल नगाले के साथ चल समहरो राजपुत महला से में मारकेटर वहीं भेरु जी के गोहे से होकर दशहरा मैदान तक भाविय चल समहरो निकाला गया इसके पश्चाथ परायन मंदल द्वारा राम रावर समवाद किया गया और शाम साड़े छे बजे रावन का पतला दहन किया गया इसके पश्चाथ सभी ग्रामिर जनू ने भेरु महराज के दर्शन किये और एक दुसरे के पैर छूप कर आशिरवाद लिया वहीं एक दुसरे का संबान कर दशुरा की शिपकामनाय दी शाजपूर से दिलप सुराश्ट्री की ये रिपोर्ट